नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप अपने Redmi Note 9 Pro पर ऐप ड्रॉवर सेटिंग कैसे कर सकते हैं। ठीक है, अगर दोस्तों आपको भी ऐप ड्रॉवर सेटिंग करना है तो दोस्तों ये चीज़ जो है कैसे पॉसिबल है, कहाँ से आपको करना है, ठीक है, कौन सा सेटिंग्स आपको लेना है और कौन सा सेटिंग्स के अंदर पे कौन सी जगह पर ये सेट है, तो वो सब कुछ आज के इस वीडियो पर मैं आपको शो करके बताने वाला हूँ। ठीक है, कैसे आपको ऐप ड्रॉवर यहाँ पर बनाना है। जैसे कि आप देख सकते हैं मैं ऑलरेडी इसको यूज़ कर रहा हूँ। ठीक है, मैं ऑलरेडी इसको यूज़ कर रहा हूँ, तो आप भी यहाँ पर देख सकते हैं। तो यह है दोस्तों ऐप ड्रॉवर। ठीक है, ड्रॉवर के अंदर पे आप सब ऐप्स रख सकते हैं, तो उसी को ऐप ड्रॉवर कहते हैं। तो दोस्तों अगर आपको भी सेटिंग करना है, वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर करें। वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। ठीक है, तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों ऐप ड्रॉवर यहाँ पर आपको सेट करने के लिए करना क्या है, अगर आप सेटिंग पर जाते हैं और सर्च करते हैं ऐप ड्रॉवर, ठीक है, इस प्रकार से ऐप हो गया यहाँ पर, उसके बाद ड्रॉवर, तो आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऐप ही मिलेगा। ठीक है, ऐप ड्रॉवर ऐसा सेटिंग कुछ आपको मिलने वाला नहीं है। तो आखिर सेटिंग ये करे तो करे के कहाँ से और कैसे, तो उसके लिए दोस्तों आपको प्ले स्टोर पर जाना है और ये एप्लीकेशन लेना है, Poco launcher 2.0 customise fresh and clean. आप देख सकते हैं कितना फ्रेश यहाँ पर लगता है स्क्रीन और काफ़ी ज़्यादा क्लीन है। ठीक है, आपके होम स्क्रीन। तो दोस्तों आप इसको यूज़ कर लीजिए। ठीक है, डायरेक्टली प्ले स्टोर पर जाइए, इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद इसको यूज़ करने के लिए आपको बस एक बार जाके ओपन करना है और पोको लॉन्चर को सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, तो आप इस एप्लीकेशन के मदद से लॉन्चर को अप्लाई कर दे। उसके बाद जाइए अपने डिवाइस के सेटिंग पर और इसको डिफ़ॉल्ट सेलेक्ट कर लीजिए। उसके लिए आपको जाना है होम स्क्रीन पर, डिफ़ॉल्ट लॉन्चर पर जाके पोको लॉन्चर को यहाँ पर सेलेक्ट करना है, ताकि आप जब भी होम बटन पर क्लिक करें तो आपको वो दोबारा से डिस्टर्ब कुछ भी ना करे। तो इस प्रकार से दोस्तों आप जो है ऐप ड्रॉवर सेटिंग आपके डिवाइस पर कर सकते हैं। ठीक है, तो इसमें कोई भी एड्स नहीं है और बिल्कुल अच्छे से काम करते हैं। मैंने भी इसको कई बार यूज़ करके देखा है डिफरेंट मोबाइल्स पे भी, तो आप भी इसको यूज़ करके देख सकते हैं, काफ़ी अच्छा है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा और आज के इस वीडियो पर बस इतना ही। Thanks for watching.